Welcome back to my channel guys, mix like a master. और आज हम बात करने वाले हैं software mixing versus hardware mixing या software mastering versus hardware mastering. मतलब सॉफ्टवेयर और Hardware में जो भी डिफरेंसेस हैं वो आज हम डिस्कस करेंगे। ये कोई ट्यूटोरियल नहीं है, ये जस्ट एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। जिन लोगों को नहीं पता, जो बिगिनर्स हैं, बेडरूम प्रोड्यूसर्स हैं, जिन्होंने जस्ट स्टार्ट किया है प्रोड्यूस करना, उन्हें नहीं पता कि Software Mixing और Hardware Mixing में फ़र्क क्या है, तो उसके बारे में आज बात करेंगे। तो सबसे पहले Software Mixing, वो तो नाम से क्लियर है कि सॉफ्टवेयर है, कोई सॉफ्टवेयर से हम मिक्स करेंगे, जैसे कि हमारी प्लगइन्स आती हैं, वेलहला हो गया, वेव्स हो गया, fabfilter हो गया, आइसोटॉप हो गया। ये कुछ फेमस कंपनीज़ हैं जो प्लगइन्स बनाती हैं, और भी काफ़ी कंपनीज़ हैं जो प्लगइन बनाती हैं। तो UAD plugin बनाता है जो सबसे बढ़िया मानी जाती हैं Software Mixing में। जो Software Mixing में mixing या mastering होती है वो जस्ट एक प्लगइन्स हम डालते हैं एफएक्स चेन पे, उसके द्वारा होती है। और जो Hardware Mixing या mastering होती है वो होती है, और Hardware Mixing में eq का एक Hardware लगा होगा और पिच करेक्शन के भी हार्डवेयर्स आते हैं, और mastering कंप्रेसर मैनले बनाता है, या फिर शेडो हिल्स हो गया जो काफ़ी फेमस कंप्रेसर्स हैं mastering के लिए, तो वो सारे एक Hardware कंसोल होगा और उसके बीच से होके हमारी ऑडियो आएगी। और Software Mixing थोड़ी सी हमें ऐसा है कि हम घर पे भी कर सकते हैं, और जो प्लगइन्स हैं वो सस्ती हम ख़रीद सकते हैं online as compare to hardware. मान लो आपने एक mastering कंप्रेसर ख़रीदना है, वो ही साढ़े तीन चार लाख का आएगा, तो कहाँ जाएगी बात। तो बेसिकली हम बेडरूम प्रोड्यूसर्स हैं तो हम इतना इन्वेस्ट तो नहीं कर सकते। हाँ, आ, किसी mastering इंजीनियर को गाना दे के जो हमारा ठीक ठाक रेंज में हमारा गाना मिक्स करके या मास्टर करके हमें दे सकता है, तो हम Hardware भी करवा सकते हैं। But we can't afford hardware कि हम uh, घर पे ले आएँ चार लाख का कंप्रेसर, तो ऐसे तो नहीं है क्योंकि हम अर्न तो कर नहीं रहे। सो बेडरूम प्रोड्यूसर जो मेरे जैसे घर पे काम करते हैं और मिक्स करते हैं घर पे ही, तो उनके लिए तो Software Mixing बेस्ट है। जो Software Mixing है वो थोड़ी सी इजी है एज़ कंपेयर टू Hardware, क्योंकि Hardware पे सारा कुछ आपको सुन के ही करना है। आप मास्टर कर रहे हो गाना और आपने ध्यान रखना है कि मेरा lufs इससे नीचे ना जाए, तो वो तो बाद में पता चलेगा जब वो Hardware से होके आपके वापस डॉ में आएगा तो रिकॉर्ड होगा, और फिर आपको पता चलेगा कि यार ये lufs कम हो गया, ज़्यादा रह गया। मेन थिंग कि जब आपके कान तैयार होंगे, बिल्कुल हो जाएंगे, तो फिर आप Hardware मिक्स या मास्टर खुद से कर सकते हो। फ़िलहाल एट द अर्ली स्टेज आप नहीं कर सकते Hardware, आपको लाकर भी कोई दे देगा तो आप उस पर उतनी अच्छी आउटपुट नहीं निकाल सकते। और इन digital mixing या Software Mixing You can see the sound. So basic जो साउंड है वो तो सुनने की चीज़ है, आपको सबको पता ही है, बहुत बेसिक सी बात है कि जो साउंड है वो सिर्फ हम सुन सकते हैं, देख नहीं सकते। लेकिन डिजिटल mixing में आप साउंड को देख भी सकते हो कि कंप्रेसर डाला मैंने, वो कितना कंप्रेस कर रहा है, वो दिखाएगा कि हाँ इस इसकी मैंने ये पीक काट दी या इसका मैंने ये काट दिया, आप उस पर देख सकते हो। और ऑन द अदर हैंड अगर हम Hardware की बात करें तो आपको अपने कान बहुत ज़्यादा ट्रेन करने पड़ेंगे उसको यूज़ करने के लिए, क्योंकि आ, कितना कंप्रेस हो गया वो शो तो करेगी नीडल, क्योंकि एनालॉग में कोई ऐसा तो नहीं है कि ग्राफ चल रहा है कि ग्राफ से आप आ, क्योंकि एक एनालॉग नीडल है वो ही देखना है कि कितने डेसिबल्स काट रहा है कितना नहीं। सॉफ्टवेयर में तो इजी है कि हमने जस्ट बाउंस इन प्लेस करके देख लिया कि कितना इसकी डायनामिक रेंज कितनी रह गई है, तो काफ़ी इजी है software mixing as compare to hardware. तो ये था हमारा एक टॉपिक। मुझे लगता है कि सॉफ्टवेयर और Hardware Mixing क्या है तो आपको समझ में आ गया होगा। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Peace out.